हेलो गाइस, आपका मेरे चैनल SMART STUDY में स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज हम शिक्षा निदेशालय की तरफ से दी जाने वाली कार्यपत्रक नंबर थ्री करेंगे, जो कि क्लास सेवन्थ की है और विषय है हिंदी। बेटा ये वर्कशीट 24 सितंबर 2020 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले बेटा प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की वर्कशीट। हम पंछी उन्मुक्त गगन के। प्यारे बच्चों, कोविड नाइन्टीन के लॉकडाउन या तालाबंदी में घर के अंदर बंद होकर कैसा लगता है यह तो आप जान ही गए होंगे। तो सोचिए पिंजरे में कैद पक्षी को कैसा लगता होगा। आइए इसी बारे में जानते हुए कविता हम पंछी उन्मुक्त गगन के का तीसरा भाग पढ़ते हैं। यह कविता शिव मंगल सिंह सुमन द्वारा रची गई है। तो बेटा इसके दो पार्ट हम पहले भी कर चुके हैं, दो पार्ट वर्कशीट के। अगर आप लोगों ने मेरी वर्कशीट नहीं की है बच्चे तो आप वर्कशीट और वीडियो देख सकते हैं। तो आइए करते हैं आज की वर्कशीट। होती सीमाहीन क्षितिज से इन पंखों की होड़ा होड़ी, या तो क्षितिज मिलन बल जाता बन जाता, या तननी सांसों की डोरी। नीड़ न दो चाहे टहनी का आश्रय छिन भिन कर डालो, लेकिन पंख दिए हैं तो आकुल उड़ान में विघ्न न डालो। तो देखो कितना प्यारा लिखा गया है इसके अंदर। तो हम साथ साथ में भावार्थ भी समझते हैं। देखिए, होती सीमाहीन क्षितिज से इन पंखों की होड़ा होड़ी। कवि कहते हैं कि सीमाहीन आसमान में उड़ते हुए पक्षियों के पंख में एक होड़ सी लग जाती है कि जब पक्षी उड़ते हैं, देखो आसमान में उड़ते हैं तो उनमें एक होड़ सी लग जाती है, एक प्रतियोगिता सी हो जाती है उनके बीच में कि भाई पहले कौन जाएगा, वे आसमान की उस सीमा को छू लेना चाहते हैं। ठीक है, या क्षितिज मिलन बन जाता या तन्नी सांसों की डोरी, जिसका कोई अंत नहीं है। वे आसमान को छूने की इच्छा रखते हैं, चाहे इसके लिए उन्हें अपने प्राण ही क्यों ना देने पड़े। नीर ने दो चाहे टहनी का आश्रय छिन भिन कर डालो। पक्षी कहते हैं कि चाहे उन्हें घोंसला बनाने के लिए पेड़ की डाली ना दो, नीड़ ना दो चाहे टहनी का, मतलब कि उन्हें घोंसला बनाने के लिए टहनी ना दो, चाहे रहने का स्थान भी तोड़ डालो, आश्रय छिन भिन कर डालो, चाहे रहने का स्थान भी तोड़ डालो, लेकिन पंख दिए हैं तो आकुल उड़ान में विघ्न न डालो। लेकिन परंतु भगवान ने अगर उड़ने के लिए पंख दिए हैं तो हमारी उड़ान में किसी तरह की बाधा न डालो। तो देखो यहाँ पे पक्षी क्या कह रहे हैं कि भाई हमें पंख दिए हैं, हमारे पास में पंख है तो हमें उड़ने का मौका दो, हमें हमारी उड़ान में किसी तरह की बाधा मत डालो, विघ्न मत डालो। ठीक है, क्योंकि वो आसमान की ऊंचाइयों तक छू, आसमान को छूना चाहते हैं, आसमान की सीमा को छूना चाहते हैं। ठीक है, तो कभी भी मैं जैसे पिछ-, पिछली वर्कशीट में भी कहा था, किसी भी पक्षी को हमें पिंजरे में नहीं रखना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ कुछ वर्ड मीनिंग दिए हैं, हम उन्हें समझने की कोशिश करते हैं। जैसे कि नीड़, नीड़ का मतलब होता है बेटा घोंसला। नीड़ का मतलब क्या होता है? घोंसला। तो आप ये वर्ड मीनिंग भी अपनी नोटबुक में ज़रूर लिखिएगा। आश्रय, आश्रय का मतलब होता है बेटा घर। आश्रय का मतलब क्या होता है? घर।
ऐसे ही होडा होडी मतलब प्रतियोगिता, कि जब पक्षी उड़ते हैं तो उनमें होड़ लग जाती है कि प्रथम मतलब ज़्यादा आगे तेज कौन उड़ेगा। विघ्न, विघ्न मतलब कि होता है बाधा, विघ्न मतलब होता है बाधा। तो ये आप ये भी अपनी नोटबुक में बेटा आप लिख लीजिएगा। तो आइए अब इसके क्वेश्चन आंसर करने की कोशिश करते हैं। देखिए क्या दिया गया है। फर्स्ट क्वेश्चन, पक्षी उन्मुक्त रहकर अपनी कौन कौन सी इच्छाएं पूरी करना चाहते हैं? तो बेटा बहुत आसान है, पक्षी क्या करना चाहता है? आसमान को छूना चाहता है, उड़ना चाहता है, वो बंद पिंजरे में नहीं रहना चाहता। तो आइए करते हैं इसका आंसर। तो आइए करते हैं बेटा इसका आंसर। पक्षी आसमान में ऊंची उड़ान भरना चाहते हैं, अर्थात आसमान को छूने की इच्छा रखते हैं। तो क्या होगा इसका आंसर कि पक्षी क्या करते हैं, आसमान में उड़ान भरना चाहते हैं, वो उन्हें पंख दिए हैं ना तो वो उड़ना चाहते हैं, अर्थात आसमान को छूने की इच्छा रखते हैं। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं बेटा हम। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, पक्षियों का पालना उचित है अथवा नहीं, अपने विचार में लिखिए। तो बेटा आपको क्या लगता है कि पक्षियों को पालना उचित है? अगर मैं मेरी बात करूँ तो मुझे तो पक्षियों को पालना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। पक्षियों को हमें नहीं पालना चाहिए, उन्हें पिंजरे में बंद करके नहीं रखना चाहिए। क्यों? क्योंकि वो आकाश में, हम बार बार में इस कविता में यही पढ़ रहे हैं कि वो इस आकाश में उड़ना चाहते हैं, उन्हें उड़ना अच्छा लगता है, उन्हें पिंजरे में रहना पसंद नहीं है। वो क्या खुले आसमान में अपनी मर्जी से उड़ना चाहते हैं, स्वतंत्र होकर जीवन जीना चाहते हैं। तो आइए करते हैं इसका आंसर बच्चे हम। तो देखिए बेटा क्या है इसका आंसर, पक्षियों को पालना मेरे विचार में बिल्कुल भी उचित नहीं है, क्योंकि इससे पक्षी पिंजरे में कैद हो जाते हैं। पक्षियों को पिंजरे में कैद करना अच्छा नहीं, पक्षियों को पिंजरे में कैद रहना अच्छा नहीं लगता है। हम पूरी कविता में यही पढ़ रहे हैं कि उन्हें आज़ाद घूमना अच्छा लगता है, उड़ना एक टहनी से दूसरी टहनी पर, तो उन्हें पिंजरे में रहना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा, चाहे उन्हें वहाँ सारी सुविधाएं भी दी जाए। तो पक्षियों को पालना मेरे विचार से बिल्कुल भी उचित नहीं है, क्योंकि इससे पक्षी पिंजरे में कैद हो जाते हैं। पक्षियों को पिंजरे में कैद रहना अच्छा नहीं लगता है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो आइए हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है बेटा, निम्नलिखित शब्दों से वाक्य बनाए। तो यहाँ कुछ शब्द दिए गए हैं, उनसे हमें क्या करना है, वाक्य बनाना है। जैसे कि घोंसला, प्रतियोगिता, बाधा और घर। तो घोंसला का देखो, वहाँ चिड़िया का घोंसला है, ये वाक्य बन जाएगा। आप और भी अलग-अलग वाक्य बनाइएगा, ठीक है, मैं आपको सिर्फ समझा देती हूँ। प्रतियोगिता, कि कल हमारे स्कूल में कोई प्रतियोगिता हुई थी। बाधा, हमें किसी के काम में बाधा नहीं डालनी चाहिए। घर, मेरा घर कितना सुंदर है या वह घर कितना दूर है, हम कुछ भी यहाँ पर लिख सकते हैं। जो आपको लिखना चाहिए आपके अपने विचार होने चाहिए। मैं सिर्फ समझा देती हूँ, लेकिन आप अपने विचार के अनुसार यहाँ पे लिखेंगे। तो आइए करते हैं बेटा इसका आंसर।
तो देखिए बेटा आंसर, पहला था घोंसला, वहाँ चिड़िया का घोंसला है। हमें वाक्य बनाना है ना तो कोई भी वाक्य बनाइए जैसे आपको अच्छा लगता है। दूसरा था प्रतियोगिता, कल मेरे स्कूल में प्रतियोगिता थी, या कोई और लगा दीजिए कि हम भाई बहन में या मेरे मेरे और मेरे दोस्तों के बीच प्रतियोगिता थी, तो कुछ भी, बस प्रतियोगिता शब्द आना चाहिए। तो कल मेरे स्कूल में प्रतियोगिता थी। बाधा, हमें किसी के काम में बाधा नहीं डालनी चाहिए, हमें किसी के काम में बाधा नहीं डालनी चाहिए। और नेक्स्ट देखो लास्ट था घर, मेरा घर बहुत सुंदर है, मेरा घर बहुत सुंदर है। तो बेटा इसके अलावा आप और भी अलग से वाक्य बनाइए, ये सिर्फ आपको समझाने के लिए बताए गए हैं, आप अलग से अपना सोच कर कुछ नए वाक्य बनाइएगा। ठीक है स्टूडेंट, आइए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। देखिए क्या दिया गया है, लास्ट क्वेश्चन है बेटा, प्रश्न नंबर फोर। क्या आपने या आपकी जानकारी में किसी भी व्यक्ति, किसी ने कभी कोई पक्षी पाला है, उसकी देखरेख कैसे की जाती होगी, लिखिए। तो बेटा देखो, पहले तो पक्षियों को पालना क्या है, सही नहीं है, लेकिन अगर आपकी जानकारी में कोई ऐसा व्यक्ति है जिसने कि पक्षियों को पाला है तो उनकी देखरेख कैसे करता है, क्या उनके लिए सुविधाएं देता है, उसके बारे में हमें यहाँ पर लिखना है। तो आइए करते हैं बेटा इसका आंसर हम। तो देखिए क्या होगा बेटा इसका आंसर। हाँ, मेरी जानकारी में एक व्यक्ति है जिन्होंने पक्षियों को पाला है, वह उनकी बहुत देखरेख करते हैं, जैसे कि उन्हें अच्छा दाना खाने को देते हैं, उनके लिए पानी पिंजरे में रखते हैं और उस पिंजरे की साफ सफाई रखते हैं, उस पिंजरे की साफ सफाई रखते हैं। मतलब ऐसा नहीं कि वो पिंजरा गंदा है, उस पिंजरे को भी क्या रखते हैं, साफ सफाई रखते हैं। तो पहली बात तो बेटा मैं फिर यही बोलूँगी, पिंजरे में रखना अच्छी बात नहीं है, लेकिन अगर कोई है तो उसको, अगर कोई रखता भी है तो क्या बहुत देख रेख के साथ रखना चाहिए, जैसे कि उन्हें अच्छा खाने को मिले, अच्छा दाना खाने के लिए दो, साफ पानी उनके पिंजरे में रखो जिससे जब उन्हें प्यास लगे तो वो पानी पी सके। और इसके अलावा क्या है, पिंजरे की साफ़ सफाई होनी चाहिए, उन पक्षियों की भी साफ़ सफाई होनी चाहिए। तो आप अपनी तरह से सोच कर इसमें थोड़ा और कुछ भी ऐड कर सकते हैं। तो बेटा आज की आपकी वर्कशीट कंप्लीट होती है। वर्कशीट कंप्लीट करके बच्चे अपने टीचर से चेक कराइए और बेटा प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students.